हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे। आज मैं आपको एक loan application के बारे में बताने वाला हूँ, जिसका नाम है स्मॉल क्रेडिट। स्मॉल क्रेडिट एक एप्लीकेशन है जो कि आपको पैन कार्ड और आधार कार्ड की मदद से लोन लेने में मदद करता है। इसमें आपको आपकी सैलरी स्लिप या बैंक स्टेटमेंट देने की कोई आवश्यकता नहीं है। इससे लोन लेना भी काफ़ी आसान है। तो आप मेरी स्क्रीन पे तो देख ही सकते हैं कि इसमें छः लाख तक की अमाउंट दी गई है और 90 डेज़ से 365 डेज़ तक का टाइम आपको दिया गया है। और इसमें इंटरेस्ट भी आप देख सकते हैं 0.05 परसेंट ही सिर्फ इंटरेस्ट लगता है। तो है ना कमाल की ऐप। तो आइए इस पर अप्लाई करके देखते हैं कि किस तरह हमें लोन मिलता है। मैंने अप्लाई पे क्लिक किया हुआ है, अब ये लोड हो रहा है। जैसे कि आप सामने देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, दोनों लोन है, दोनों ही पाँच हज़ार की लिमिट ऑफर कर रहे हैं और सात दिन का टाइम ही इनमें दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों बाहर तो इन्होंने आपको दिखाया कि 90 से 365 डेज़ तक का टाइम आपको मिलेगा, बट यहाँ पे सिर्फ सात ही दिन का टाइम मिलता है। और मैं उन सारे व्यूवर्स को बता देना चाहता हूँ जो इस ऐप से लेना चाह रहे हैं लोन, प्लीज़, या फिर जो या फिर जो लोग इस ऐप से लोन लेते हैं, तो मेरा मानना यही है कि आप मत लीजिए, ये बहुत ही बड़ा फर्जी ऐप है। जब आप इस पाँच हज़ार की अमाउंट पे क्लिक करेंगे तो ये आपको सत्रह सौ पचास रुपये सर्विस टैक्स के नाम पे काट लेता है और आपके अकाउंट में पाँच हज़ार में से सत्रह सौ पचास रुपये काट के आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र करता है और पेमेंट के टाइम ये पूरा पाँच हज़ार की अमाउंट आपसे लेता है। तो दोस्तों सात दिन के लिए आपने सत्रह सौ रुपये यूँ ही दे दिए। मैं आपको कई सारे ऑप्शंस दिखा देता हूँ, जैसे कि मैंने ये लोन लिया हुआ था, आप देख सकते हैं इसमें सात हज़ार की एक अमाउंट है जो कि मुझे यहाँ पे बोला गया है मिलेगी, लेकिन अंदर आप देखेंगे तो इसमें एक सर्विस टैक्स के नाम पे दो हज़ार चार सौ रुपये काट लिए गए हैं। तो दोस्तों लेकिन जब मैं पे करूँगा तो ये पूरी अमाउंट मुझे सात हज़ार ही पे करनी पड़ेगी और इसको पे करने के लिए सिर्फ मुझे सात दिन का टाइम मिलता है। इसमें एक ऑप्शन है रोल ओवर। मेरा मानना तो ये है कि अगर आपने गलती से भी इसको किया है तो रोल ओवर कभी मत करिएगा। ये इसमें आपसे ये एक अमाउंट, सर्टन अमाउंट ले लेते हैं, जैसे कि अगर आप पाँच हज़ार की अमाउंट आप ले रहे हैं तो उसमें सत्रह सौ पचास रुपये आपसे ले लेंगे और आपको नेक्स्ट वीक तक का टाइम मिलेगा, बट वो नेक्स्ट वीक में आपको पूरी पाँच हज़ार की अमाउंट आपको फिर से पे करनी होगी। तो आप सत्रह सौ पचास रुपये फिर से सात दिन के लिए देते हैं। आइए बात करते हैं अगर आप अमाउंट को पे नहीं कर पाएंगे तो क्या होगा। अगर आप इससे लोन लेते हैं और आप इसे पे नहीं कर पाते हैं पहली बात तो ये है कि जिस दिन इनकी ड्यू डे रहती है, कभी-कभी ये उसके एक दिन पहले ही आपको मैसेज और कॉल करने लगेंगे कि आप अमाउंट पे कर दीजिए, आज लास्ट डे है, अब नहीं हो सकता, हमारा ये टाइम है वो टाइम है बोल के आपको डराएंगे। फिर अगर आप बोलेंगे कि ड्यू डेट मेरी कल है और आप नहीं मानेंगे पे कर, तो आपको आपकी पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट भेजेंगे और बोलेंगे कि हम इन सब पे कॉल करके इनको परेशान करेंगे अगर आपने ये अमाउंट पे नहीं किया तो। और इनके पास आपकी गैलरी की भी डिटेल्स सारी रहती है, आपके मैसेजेस वो डिटेल इनके पास रहती है। तो आप भूल कर भी ये गलती मत करिएगा, इस ऐप से लोन ना ही लीजिए। मेरा तो मानना है आपकी अगर ज़रूरत है तो आप किसी और से उधार मांग लीजिए या ले लीजिए, इस ऐप से बिल्कुल मत लीजिए। ये ऐप को बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। हाल ही में इस ऐप को प्ले स्टोर से भी निकाल दिया गया है। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे भी नहीं मिलेगा। आप अगर आपको लोन ही लेना है तो आप क्रेडिट बी नाम के एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे वहां से डाउनलोड करें। उसमें आपको एक छोटी अमाउंट दी जाएगी, लेकिन हाँ, अगर आपका पेमेंट टाइम पे हो रहा है और आप अच्छे से पेमेंट कर रहे हैं तो आपकी लिमिट धीरे-धीरे बढ़ा दी जाएगी। और मैं तो ये कहूँगा कि आप वही करें, उससे क्या होगा, आपका सिबिल स्कोर भी अच्छा होगा, आपका सिबिल स्कोर बढ़ता जाएगा। ये एप्लीकेशन में कितना भी आप लोन ले लें, कितना भी आप टाइम पे पे कर दें, आपका सिबिल स्कोर बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा। तो इस एप्लीकेशन के पीछे ना पड़ें। मेरा तो मानना यही है कि आप क्रेडिट बी और भी कई सारे एप्लीकेशन हैं, मैं अगली वीडियो में उसके बारे में बताऊंगा आपको। और आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो इस एप्लीकेशन के चक्कर में ना फंसें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद।